तो नमस्कार दोस्तों, फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आप देख रहे हैं हमारा pathlab चैनल, मेरा नाम है मनीष कुमार। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं लंग्स डिजीज़ के डायग्नोज और test के बारे में कि आपको लंग्स में अगर कुछ प्रॉब्लम लगती है तो उसके लिए आपको कौन-कौन से test कराने चाहिए और वो किस टाइम होंगे, क्या-क्या कंपोनेंट्स उसमें आते हैं। तो उससे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। pathlab नाम से हमारा चैनल है जहाँ पे blood test से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं, आप उनको देख सकते हैं और शेयर करें। तो चलिए वीडियो पे चलते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है, जैसे मैंने बताया आपको, लंग्स डिजीज़, जो जिनको हम अपने फेफड़े बोलते हैं, इनमें अगर आपको कोई इन्फेक्शन है या आपको लगता है कुछ तकलीफ़ है तो उसके लिए आप कौन सा test करा सकते हैं, तो उसके test के बारे में मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो देखिए, जो लंग्स डिजीज़ है उसके लिए उसका डायग्नोज जब आप कराते हैं तो उसके लिए आपको क्या-क्या test जो है ज़रूरी हैं, क्या-क्या test आप उसके लिए करा सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सारे test कराएं, लेकिन रूटीन में ये सारे test होते हैं आपके जो लंग्स की पूरी जो आपकी कोई भी प्रॉब्लम है उसको पता लगाने के लिए, तो आपको ये सारे test कराने पड़ते हैं। तो चलिए test के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपका होता है chest X-Ray. तो X-Ray आपको पता है ये रेडियोलॉजिकल test है, आप किसी भी रेडियोलॉजी सेंटर पे जाके chest X-Ray करा सकते हैं। उसके बाद आपका होता है CT Scan, ये भी रेडियोलॉजिकल है, जो लंग्स के लिए जो है लंग्स का सीटी एक होता है वो आप करा सकते हैं। Chest Ultrasound, देखिए मैंने आपको पहले बताया कि सारे test आपके लिए एक साथ कराना पॉसिबल नहीं होगा, तो आप अपने हिसाब से या अपने डॉक्टर की सलाह से करा सकते हैं। Chest Ultrasound भी आप करा सकते हैं, जो लंग्स में फ्लूइड वगैरह बन जाता है उनको देखने के लिए जो है Chest Ultrasound कराया जाता है। उसके बाद आता है ब्लड गैस। ब्लड गैस जो है आपको ये किसी हॉस्पिटल के थ्रू कराना पड़ेगा। काफ़ी सारी लैबों पे भी अवेलेबल होता है, लेकिन कम ही होता है। ये हॉस्पिटल्स में ये जो है ब्लड गैस का जो पूरा प्रोसीजर होता है वो फॉलो किया जाता है वहाँ पे, तो ये आप वहाँ पे करा सकते हैं। अब पैथोलॉजी के test इसमें कौन-कौन से करा सकते हैं? देखिए सबसे पहले CBC, कोई भी इन्फेक्शन है तो CBC से ही पता चलता है। जब भी बॉडी में कोई इन्फेक्शन होता है तो ये एक कॉमन test है, इसको सारे डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं। Immunoglobulin IgE, कोई इन्फेक्शन है, कोई एलर्जी टाइप है आपके फेफड़ों में, उसका कोई symptoms लग रहा है जैसे अस्थमा वगैरह है आपको, तो उसके लिए आपको Immunoglobulin IgE कराना पड़ेगा। Mantoux Test जो tuberculosis के लिए अगर TB का कोई इन्फेक्शन है तो ये एक बहुत ही स्मॉल test है। इससे वैसे तो TB आप diagnose नहीं कर सकते कि TB कंफर्म हो जाएगी, लेकिन हाँ ये इससे symptoms पता चल जाते हैं, तो Mantoux Test आप करा सकते हैं। IGRA जो एक गामा रिलीज test है, ये भी tuberculosis के लिए कराया जाता है। स्पायरोमेट्री, ऑक्सीमेट्री, ये जो दोनों test हैं ये आपको किसी भी हॉस्पिटल में या बड़े डायग्नोस्टिक सेंटर पे, क्योंकि ये <clears throat> एयर फ्लो से होते हैं, आपके जो मुंह से एक मशीन होती है जिसमें आपको काफ़ी एयर फ्लो लगाना पड़ता है, यानी कि फूंक मारनी पड़ती है जिसको बोलते हैं सांस से, तो उससे ये दोनों जो test हैं ये कराए जाते हैं। और लास्ट जो test है हमारा वो है स्पुटम कल्चर। स्पुटम कल्चर फेफड़ों के लिए कराया जाता है। कोई बैक्टीरियल tuberculosis का कोई इन्फेक्शन है तो उसके लिए सबसे अच्छा test है स्पुटम कल्चर, क्योंकि इसमें अगर कोई बैक्टीरिया आता है तो साथ में उसके जो डायग्नोज के लिए मेडिसिन है उनका भी नाम आता है। अगर कोई डिटेक्ट होता है इसमें बैक्टीरिया तो स्पुटम कल्चर में जो मेडिसिन है उसका नाम आता है, जिससे आप उसमें जो आपका डॉक्टर है आपके इन्फेक्शन के लिए उसको यूज़ कर सकता है। तो देखिए ये सारे test मैंने आपको बताए, ये रूटीन वाइज हैं, सीक्वेंस वाइज हैं, तो आप इनको अपने डॉक्टर की सलाह से करा सकते हैं। ये सारे जो है लंग्स के लिए test कराए जाते हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि लंग्स के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप सारे test कराएं, अपने डॉक्टर की सलाह लेके आप करा सकते हैं। लेकिन आप रूटीन में अगर कराना चाहते हैं तो आप Chest X-Ray करा सकते हैं, CBC करा सकते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन जो है वो एलर्जी के लिए करा सकते हैं और Mantoux Test करा सकते हैं। बस ये test कराने के बाद अगर इसमें आपको कुछ प्रॉब्लम लगता है तो आप ऊपर बड़े test पे जाइए, नहीं तो आप इनसे ही करा सकते हैं। अगर किसी को सारे कराने हैं तो आप सारे भी करा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ऐसा कुछ इसमें वो नहीं है ना इनमें कोई फास्टिंग की रिक्वायरमेंट है। जो अपना स्पुटम कल्चर है बस उसमें एक रिक्वायरमेंट है कि आपको वो जो सैंपल है फर्स्ट मॉर्निंग सैंपल देना पड़ेगा, यानी कि सुबह जब आप अपना बेड छोड़ते हैं तो उसके बाद बिना ब्रश किए आपको फर्स्ट जो स्पुटम आता है वो ही इसमें देना होता है, उसके बाद ही ये test होता है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।